लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें नूरे हक्षम में इलाही को बुझा सकता है कौर जिसका हामी हो खुदा उसको मिटा सकता है कौर करें। क्यांव प्रॉट्स क्या क्यां अवर्ज यह बुट्स क्या मिविए, विदाए कर दो, आप्षम कर दियाना सारा काम तमाम अब ये आकाउंट फिर से कौन जोड़ेगा तेरा बात जोड़ेगा क्या साब साब मेरी गलती नहीं है इधर देखिए साब ये देखिए जब से यूनियन के लीडर बन गया है तब से कैसे रास्ते में पैर फला के सोय हुए है साब ओ, बेवड़ा साला है साहप, साहप, आपको मनीजा साब बला रहे है मेरा भारत महान है चिलाने की क्या दूस्वत है मैनेजर बला रहे है, यमदूत नहीं बला रहे है जा मैं आता हूँ, जा मुझे बला आपना आपको पैसा नहीं है यह सब क्या है क्या है मतलग यह गुड़वल कमपनी को इतना जादा पैसा ओड्राफट करके क्यों दिया गया है बेंक का गुड़विल बढ़ाने को देना पड़ता है आप बैंक की गुड़वल बना रहे हैं अपनी आप मुझसे पूशे बगायर कोई काम नहीं करेंगे अभी अभी उनको फोन कर दीजिए और कह दीजिए सारा रुपया सैनेडेस पहले बैंक में जमा करतें मैंने उसको तीन मेने का बूला हूँ है यह आपका अपना पैसा नहीं है बैंक का है पबलिक का है यह क्या आप काम पे शराब पी के आएं मेरे को डॉक्टर ने बूला दा किमिनलाल जी अगर दोबारा आप शराब पी कर आएं तो आपकी शिकायत मैं हायर अथौर्टी से कर दू पाँ बद्वी प्रशा जी सेफ की चावी ले ले लिजी इंसे जब तक यह शराब पी कर काम पर आना बंदा कर दें तब तक चावी आपकी पास रहेगी आप इन आउट प्रशा जिए देन कर दें इए एक पेगाल लो इस चावी के लिए प्रशा जो इस चावी के लिए परिशान हो जाए लेकिन मैं उस ताले के लिए परिशान हूँ जो हम दोनों की किसमत पर लगने वाला है जिस दिन वर्मा को इस बात का पता चल जाएगा कि बैंक का तीन लाख रुपया तुम इस गिलास में उंडेल कर पी चुके हो और मैं ताश की गड्डियों में बैंक की कितनी गड्डिया हार चुका हूँ उस दीन हमारी कि दर भाशन मत दे कोई रास्ता हो तो बता अरे रास्ता क्या बता हूँ मुझे तो जेल की कोटरी किसी बार कुट दिखाई नहीं दे रहा है जॉन बनेगा डॉन तो बन जान है यार काई को बोर कर रहा हूँ तो कि तुम्हारी पतंग की डोर अब कटने वाली है लेकिन माय तुम्हे बचा सकता हूँ अड़ू इस महरभानी की वजे जॉन सहाप इस हाथ दे उस हाथ ले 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 तुम हरे कृशन हरेराम इधर से गुजर रहे थे सोचा भाबी जी से मिलते चलें कौन है जी भाबी जी मैं हूँ आपका चूटा देवर मेरा भारत महान हरे कृशन हरे राम भाबी जी बैठी रहे भाबी जी इन ये क्त्र डbak hice जिसे चेर्य कि जब तक मैनेजर साफ मुझे माफ नहीं करेंगे तब तक मैं भावी जी के पैर नहीं छोड़ूंगा फर्गिज नहीं छोड़ूंगा अजी इन्हें माफ कर भी दीजे ना अगर तुम कसम खाते हो कि तुम दुबारा शराब पी कर बैंक पे नहीं आओगे तो मैं तुम्हें माफ किये देता हूं मैं भावी जी के चरनो की सोगन खाकर कहता हूं मैं शराब को कभी हात नहीं लगाऊंगा कभी नहीं अब तो उठ जाए भाई साफ अरे उठ जा भाई मैनेजर साफ ने माफ कर दिया है इदर आजा और ये ले चावी ये जिम्मेदारी वाले काम से मुझे बहुत डर लगता है अच्छा भावी जी अच्छा मैनेजर साफ हम चलते है अरी ऐसे कैसे जाएंगे भाई साफ खाना तो खाके जाएगे अब इस वक्त कहां खाना खाएंगे भावी जी कल से मैं आपकी सेवा के लिए अपनी पत्नी को भेज़ दिया करूंगा आप लोग अपनी चाय में शक्कर कितनी लगी हम दोनों को डायबिटी सर्च बगर शक्कर के ही चलेगी हाँ चलेगी कितना प्यारा जुला है मुन्ने के लिए है मुन्ने राजा बजेगा पाजा मेरा तो दिल करता है कि मैं खुद जुले में लेड़ जाओं और जुलू और जुलू बगरी तुम कभी जूला है जूला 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 हूं जूला हूं लेकिन अब हम दोनों साथ में जूलेंगे चियर जुन भाई अपने चाबियां मंगाई हमने लाकर दे दी अब आगे बताईए क्या करना आप जो कुछ भी करना है, मुझे करना है आपने सारे पुराने पाप धूल गए वाँ, क्या नोट छाप कर लाए थे 25 लाग के जाली नोट बैंक के बार गर किसी को शक भी नहीं हुआ सोचता हूँ इन जाली नोटों से जनता के वोट खरिद कर पॉलिटिक्स में क्यों नकुद पड़ू? मुझे भी साथ लेकर कुद पड़ना है साथ में बले ही नकुद हूँ लेकिन रूबूँगा ज़रूर साथ लेकर आएं, चलो लू ही आगे अरे खान, तुम कब आए? पांच बजे से बैठा आपका इंतिजार कर रहा हूँ क्यों? कोई खास बात है क्या? वर्मा, तुम्हारे बैंक से जाली नोट मार्केट में जा रहा है क्या? जाली नोट और मेरे बैंक से? एक आदमी F.I.R. लिखवाने आया था बेवा फर्सो ये कहता था कि F.I.R. लिखता और सीधा तुम्हारे हाथों में हत्कड़ी डालता लेकिन तुम्हारी इमानदारी और हमारी दोस्ती विश में आ गई मतलब? फारण पता करो के बैंक से जाली नोट कौन चलाता है वर्ना वर्ना क्या करेंगे आप? मेरे पती को हतकड़ी पहनाएंगे सीधा, खान अपनी ड्यूटी कर रहा है तुम फिकर मत करो दोस्त मैं एक हफ्त में पता लगा ही लूँगा हमारे बैंक में गदार कौने ठीक है वर्ना में चलता हूँ भावी तकलीफीलियम आपी चाहता हूँ Thank you very much जए जए सीधा क्या हो रुचाए क्या हो जए प्श्पदाल चलती जए लूँ लूँ भाव फ्प प्प लूँ जब दो तॉक MICHAEL यह भोब दो догाहि नहाद कंद लो ऑट करो करा वो दो कंदो झाल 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 मुपाने को गर्मादी कहा गर? कर थो पर के दप आप है कि असली असली क्या कर वैं जलती काली आहां है यह जलती में नकली यह यह ले जलती नकली हा यह यह उता पर आप है हाद ही क्यों अपनी गंदी शकले आईने में देखके घबरा गए हो वर्मा जी ये कितना भी जुमले अपने पास रखी है इससे हमारा पेट नहीं भरता आप दोनों का पेट अब सिर्फ खेल की रोटियों से बढ़ेगा और उसका इंतदाम भी मैं अभी किये देता हूँ हलो लगता है इनको जुआख अच्छे है हुआ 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 सिस्टर ज़्दी डॉक्तर को बला के लिए के आए कर दो कर दो अरे भाई आत्मा हत्या करने की को वजय तो होगी यह आत्मा हत्या नहीं हत्या है हत्या उन लोगों ने मेरे पती को महँड़ा रहा है तमाम गवाहों के बयाने से ये आदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि चिमनलाल और बद्री परसाद जिन पर इल्जाम लगाया गया था कि उन्होंने बैंक मैनेजर राम किशन वर्मा का कट्ल किया है बेगुना हैं क्योंकि मक्तूल राम किशन वर्मा की हत्या नहीं की गई बलकि उसने आत्मा हत्या की है इसलिए ये आदालत चिमनलाल और बद्री परसाद को बाइजद बरी करती है इसलिए को प्रिप जादो झाल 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 पाल किशिन तू दर्शन नहीं करेगा चांती हूं तू यही कहेगा कि भगवान के दर्शन उसी दिन करूँगा जिस दिन मेरा भाई राम वापस आ जाएगा ओम तो है माता आपिदा तो है बहुत है बंदु सगा तो है बहुत है कि अबहुत है बहुत है बंदु सब्सक्री बंदु सब्सक्रीद तू नहीं पंदु जी लेकिन मुझे यकीन है अबहुत है बंदु जी उस हट्ट्रेर का कुछ पता चला जिसने किसन की बच्चे उसकी माद चिनली है अभी तो नहीं बंडिट जी, लेकिन मुझे यकीन है, कि मेरा किष्यन उन्हें एक न एक दिन ज़रूर ठोन लेगा बुरामद मनिये बैंट जी, आपने किष्यन को इस्पेक्टर बना कर गल्ती किये अगर राम को पड़ा लिखाकर इस्पेक्टर बनाती तो अच्छा हो था, कहां रहता है वो, आजकल दिखाई नहीं देता राम के बारे में राम ही जाने, लगता है भगवान राम की तरह मेरे राम को भी पनवास हो क्या हमारे बेटे का नाम राम होगा बिलकुल नहीं, किशन होगा राम अरे भाग्यवान, मत रखो उसका नाम राम क्यों? वो इसलिए है, कि अगर उस बेचारे की किस्मत भगवान राम जैसे निकली तो चौदा साल उसे जंगल में बटकना पड़ेगा ची, कैसी अशुब बाते मुंसे निकालते हो मैं तो भगवान से प्रात्ना करूंगी कि मुझे एक नहीं, दो बेटे थे दो, दो एक का नाम राम रखोंगी और दूसरे का किशन Sam Sam चलाजा यह है कालिया बस्ती जुर्म की लंका यहां इंसान कम और हैवान जादा बस्ते हैं दुनिया का ऐसा कौन सा काला धंदा है जो यहां नहीं होता यह सब काले धंदे करने वाला सिर्फ एक ही शक्स है जिसका नाम है कालिया पठान उसकी गरिफतारी का वरण तीन महीने से मेरे टेबल पर पड़ा हुआ है लेकिन आज तक कोई ऑफिसर मेरे पास यह कहने नहीं आया के सर यह वरण पुझे दे दीजे मैत अलिया पठान को गरिफतार करता हूँ क्या हिंदुस्तान की माओं ने बाद और बेटों को चंद देना पंद कर दिया जो कालिया नाम की आँदी कि अब मुँ में लगाम डा सकें बड़ जाओ जब बड़े बात कर रहे हैं तो बच्चे पीच में नहीं बोलते हैं जो इस अरेस्ट वारंट को अपने हाथ में लेना चाहते हैं सर अब ये घलती कोई नहीं करेगा वाट डू यू मीन इंस्पेक्टर जुबेर खान ने कालिया बस्ती में जाकर कालिया पठान को ललका रहा था लेकिन हुआ क्या पांच दिन के बाद मिस्टर खान की लाश भाई खाला के गटर में मिली थी आपका मतलब ये है के इंस्पेक्टर जुबेर खान की मौत के डर से हम राम के बजाए रावन के आगे सर जुखाना शुरू कर दे नो मिस्टर शर्मा नो जिस दिन कालिया जैसे मुझरिमों का खौफ हम पुलिस वालों के दिलों पर हुकूमत करने लगेगा उस दिन सिर्फ हमारी और आपकी ही नहीं इस वर्दी की भी मौत हो जाएगी जो हम सब ने पहन रखी है यादव यह कमेशन साहब हमको इंसान कम कुर्बानी का बगरा ज्यादा समझती है नेताओं की तरह भाशन दे रहे अरे हमारी मा ने हमको क्या इसलिए पैदा किया है कि हम जाकर अपनी गर्दन कालिया पठान के सामने रख दे और क्या दे लो भई एक आदमी ने अपनी जान दे दी और तीन सो रुपे पैंशन देने के लिए तीन माहिने लग जाएंगे वो नेने इंस्पेक्टर साहब आये ने क्या नाम है उनका कौन जैकिशन जी आहां जैकिशन जी ये नेने लोनों को हो क्या गया है सीनियर्स को कुछ समझते ही नहीं वो कमिशने साहब हमसे पूछ रहे थी तो ये जैकिशन साहब सीना तान के खड़े हो गए जैसे राना प्रताब मैंने हाथ पकल के बिठा दिया मैंने का बेटा जब बले बोल रहे हो तो बच्चे बीच में नहीं बोला करते है और सीनियर्स ही रहूंगा अगर आप एक ही क्लास में दस साल फेल होते रहें तो आप सीनियर्स नहीं पेलियर कैलाएंगे जैकिशन साहब ऐसी जुमले इंस्पेक्टर खान भी बोला करते थे मगर क्या हुआ मेरी मानों तो ये कालिया अगा को पकड़ने का इरादा छोड़ते और माल कमाव मान आपकी तरह मैंने ये वर्थी माल कमाने क foreigny नहीं पेनी लगता है कमिशन साहब की कुरवानी के बगरे तुम ही हो कालिया पठान को पकड़ना इतना आसान नहीं है मिस्टर जेम्स बॉन्ट, मतलब जैकिशन मैं कुत्तों के गले में पट्टा डालना अच्छी तरह से जानता हूँ और बाइद वे अगर मेरी लाश तुम्हें मिस्टर खान की तरह किसी गटर में मिले तो मेरी लाश को मेरी मा तक पहुंचा देना वो पुना में रहती हैं उनका पता यह है गीदल की जब मौत आती है तो वो शहर की तरफ जाता है यह कालिया पठान की तरफ गया नाम पता तेरा पूछ लिया मैंने तुझे को ढूंड लिया नाम पता तेरा पूछ लिया मैंने तुझे को ढूंड लिया मैं ही रो हूँ तु है विलन तु है विलन है आज तेरा मेरा मिलन मैं ही रो हूँ तु है विलन है आज तेरा मेरा मिलन यही रो है तु है विलन है आज तेरा मेरा मिलन है आगे पीड़ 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 मिलन तूगी तड़ है शेर नहीं शेर है तो मुखेर नहीं क्या लड़ना एक भुष दिल से चुहे बाहर आपिल से मले के आया ये बैंग बाजा मुख्त में रोटी दाल मिलेगी शेल तेरी ससुराल बनेगी मुख्त में रोटी दाल मिलेगी शेल तेरी ससुराल बनेगी ये हसकडी तेरी तुलहन, तेरी तुलहन, तेरी तुलहन, है आज तेरा मेरा मिलन मैं ही रो हूँ हूँ है विलन, है आज तेरा मेरा मिलन सोच रहा है क्या तू साले कर दे खुद को मेरे हाले अब कम तेरा देखने या मैं ले दम तेरा मैं हग इनसाफ करा ही हूँ तू चौर मैं एक तिपाही हूँ तेरे जेते हट माशों से बेकार के दिन जानाशों से तेरे जेते हट माशों के पेकार के दिन जानाशों से परना है मुझ तो पाक वसन पाक वसन पाक वसन है आज तेरा मेरा मिलन है आज तेरा मेरा मिलन ये चैलेंज देने आया हूँ ये चैलेंज देके जाओंगा मैं तुझको लेने आया हूँ मैं तुझको लेकर जाओंगा एक दो तीर चार आज पड़ेगी तुझको मारा पाच्छे सार आज मारो मुझे तोड़ो लाज नो दस ग्यारा बारा आज मरेगा ये बेच्यारा तेरा चोधा बंद्रा सोला आया तुझमार बेगो बोला ये ही रो है तु है विलन है आज तेरा मेरा मिलन लुए इधाया? हुआँ लुए यॉए favor है कई कई लॉँपकर यही मदल करन दोता था कोईता? ऐसा क्यों साब? बात यह है गंपत कि हम पुलिस वाले जब भी किसी मुझरिम को पकड़ के लाते हैं तो फॉरन फोन आ जाता है कि जिस मुझरिम को पकड़ के लाए हो उसे छोड़तो वो किसी MLA साब का साला होता है या MP साब की बहन का बेटा होता है इसलिए शरीफ इंसान जब तक अपने नाजाइस बापों का पता नहीं बता देता तुम फोन को हाथ मत लगाना समझ गया साब कबूल, कबूल, मुझे सारे गोना कबूल है मुझे सारे गोना कबूल है यादो, कालिया बटेन का बायन लिख लो राम, राम, हरे, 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 कृष्ल, हरे, राम यह पुलीस टेशन है, पुजारी जी, किसी मंदिर में जाईए पुलीस टेशन भी तो इंसाब का मंदीरी है आजादी से पहले हम लोगों ने गान्दी जी के साथ मिलकर राम राज का सपना देखा था तुम लोगों ने हमारी दी हुई वर्दी पहन कर रावन राज चला रखा है क्या मतलब है आपका? मतलब साफ है कालिया पठान को छोड़ दो कालिया पठान ने अपना चुर्म कबूल कर लिया है तो अदालत में बदल देगा? तो अदालत से छोड़ वा लिजीगा अच्छा? तुम शायद मुझे जानते नहीं हो मेरा नाम एमेले बद्री प्रसाद है पिछली गवर्मेंट का तकता मैंने आके लिए पल्टा था सरकार से पगार ले और आराम से जिन्दगी गुजार कालिया पठान के लपड़े में पड़ेगा तो बेमाउत मारा जाएगा एमेले बद्री प्रसाद कालिया पठान की शलवार तो उधर गई है कहीं तुमारी धोती ना उतर जाए ना केठाव रफ्या जै किशन मैं हारी किशन का भगत हूँ ऐसी घंटी बजाओंगा ना के आगे से उं और पीछे से फूं तक नहीं निकलेगी जाओ जाओ जाकर घंटी बजाओ कहीं बाप का रा समझते हैं लोग जै किशन तुम्हारी मा को किद्नेप कर लिया गया है कोईह रहे हैं कालियाPP ठान को अगर एक घंटे के अंदर नहीं खोड़ा तो तुम्हारी मा को जान से मारवेगे काल्अ पतू हालाद है हमारे आदमी को छोड़ दो नहीं तो हम तुम्हारी मा को मरड़ालेगे मार दीजे मेरी मा को लेकिन मैं किसी भी सूरत पर कालिया पठान को नहीं छोड़ूँगा ये क्या किया तुम ने? धरती मा के लिए मैं अपनी मा की कुर्बानी देने के लिए तैयार हूँ लेकिन आप तो ऐसे मरे जा रहे हैं जैसे कि वो मेरी नहीं आपकी मा है बाइद वे वो मेरी मा नहीं है उन लोग ने किसी घलत और को किड्नेप किया है मेरी मा तो सुभाही पुनस पहुची है लेकिन उन लोगों को कैसे पता चल गया कि मेरी मा पुना में रहे हैं बड़ी सीधी जिवात असाब जिस तरह आपने अपनी मा का अड्रेस मुझे दिया था हो सकता किसी और को भी दिया हो या फिर ये भी हो सकता है कि आपके खिसे से गिरकर वो अड्रेस सीदा उन लोगों के पास पहुच गया हूँ जर आपने खिसे में देखना कहिछे तो नहीं बिल्कुल नहीं कैसी बात कर रहे हैं ये देखी आपकी मा का अड्रेस मेरी जीब में आभी तक मौझूद है तो ये अड्रेस वहां तक कैसे पहुच गया कालिया पठान आज और अभी बताएगा गाम सेंग कालिया पठान को बिटाएगो में ले चलो हाँ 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 हमस्तार को हिला तो सब का हलबा कर दूँगा अब तो मुझे मेरी मन्जिल तक पहुंचाएगा चल चल हट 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 हाट है हм हाट हाँ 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 यह तरफ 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 अ प्रफ चर्मा जी हमारे नाना पिता जी कहा करते थे कि समय पढ़ने पर तो घदे को भी अपना बाप कहना चाहिए आज हम तुम्हें अपना बाप कहेंगे परम्पुज्य पिता जी कालिया पठान को सही वक्त पर गोली मरवा के आपने जो अपनी अकल का परीचर दिया है वो काबिले तारीफ है हम आपके पर छोएंगे नहीं, नहीं, सर, क्या कर रहे हैं आप तू तो ऐसे पिछे हट रहा है जैसे मेरी पिट पे बंबंधा हो नहीं, सर, ऐसी बात नहीं है अच्छा नहीं लगता, पर छोना नहीं छोना लेकिन थपड तो मार सकता हूँ ना ठी, ठपड, ठी, ठीज, अब पूछ ठपड क्यों मारा, पूछ क्यों मारा, क्यों, क्यों मारा सर, इसलिए कि तुन्हे पहले ही कालिया पठान को फोन करके क्यों नहीं बताया, कि वो हराम इंस्पेक्टर उसको एरेस करने जा रहा था, सर उसने इतनी होश्यारी से चाल चली, मेरा भारत महान करता है दुश्मनों के गुडगान, अब इस सरकारी दलाल, हर महीने इस मंदिर से किस बात का प्रसाद लेकर जाता है, जी, वो अपर, वर्दी तुझे जरूर सरकार ने दी होगी, लेकिन उसके नीचे जो इंपोर्टन्ट, क्या वो इंपोर्टन्ट, इंपोर्टेड, इंपोर्टेड भीदेशी चड़ी, जो मेरे पैसों की है, इसलिए सरकारी काम कम कर और मेरा कम जादा, पुछ क्यूं? क्यूं? क्यूं सर, क्यूंकि सरकार अगर तेरी वर्दी चीन भी लेगी, तो अभी मेरी चड़ी तुझे नंगानी होने देगी, और अ चोड़ दो मुझे, मैं चोड़ दो नहीं इस बुडिया का क्या करें? अबे करना क्या है छोड़ देना ये भारत मता थोड़ी है जिसके लिए पुरा हिंदुस्तान मेरे कदमों में किरेगा चल जा बुडिया जा एश कर जा के भजन कर जा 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 देखो शर्मा जी इससे पहले कि मेरे भेजे का प्लास्टर तूटकर तेरे सर पर गिरे फारण जाकर पता करो कि इंस्पेक्टर का कमजोडी क्या है अनिमी विकनेश और स्रॉंगनेश गो मुल जा पज्दी मेरा भारत महार भारत महार कभान है है कभान मुल इस पूदधा साम को बेले साम को लेजां कभान कभी कढसा आ जाख यहिंगी यहाँ से घजर रह था सोचा तूमसे मिलता चलू अच्छा किया, क्या पी होगे, चाय, कॉपी थंडा, ने, फिलाल तो एक गलास थंडा पानी, मा, मा शर्मा जी आए, एक गलास थंडा पानी भेजना, लाई बेटा, जै किशन, कुछ पता चला, ये कालिया किन लोगों के लिए काम करता था, अभी तो नहीं, लेकिन बहुत ज किया वात है, शर्मा जी, ये हात क्यूं काम रहे हैं, ने, हात तो नहीं काम पढे है, गलास हात से छूट गया लगता है आपने nivel को पहां को पहले कहीं देखा है, जी नहीं, मैं तो इनको पहली बार देख रहा हूं, अच्छा, पहली बार देखा है, तो फेर इतना पसी परसीना, कहा है परसीना? यह लेजिए, परसीना पहुँच लेजिए नहीं नहीं, मैं चलता हूँ एक बात सुनते जाए जिस आदमी ने मेरी माँ को किड्नैप किया था मेरी मानी उसकी शकल तो नहीं देखी लेकिन आवाज जरू पैचान लिए जिस दिन वो पकड़ा गया, बाकी भी बच नहीं पाएंगे क्या बात है शर्मा जी? यह बदरी सुबह सुबह बॉखला है हुआ क्यों नजर आ रहा है? बात यह सर की इंस्पेक्टर जैकेशन को शक हो गया है कि उसकी माँ को किड्नैप कराने में मेरा हाथ है तो अपने हाथ काट दो नहीं समझे बुजूर्ग कह गया है कि जब अपनी गर्दन फंदे में जूलती हुई नजर आए तो किसी दूसरे की गर्दन फंदे में डाल दो या वो फंदा काट दो इसमें से कौन सा काम तुमारे लिए इसी है मेरा मतलब आसान है ये फंदा काटना तो बहुत मुश्किल है तो फिर किसी दूसरे की गर्दन फंदे में डाल दो मैं समझा नहीं अरे भाईया वो जो समझना है जल्दी समझ लो वरना बॉस को ख़बर पड़के तुमारे तो आप हर बार ये बॉस का नाम लेते हैं मगर आज तक मैंने उनकी शकल नहीं देगी किसमत वाले हो भाईया जिस दिन शकल देख लोगे न वो दिन पतलुन गिली हो जाएगी है? चिमान और मेरी पतलुन तो कई बार गिली हो चुकी है चुपकर यार एलो रुपिये और काम हो जाना चाहिए अगर कुछ गड़बड की तो तेरे बाल बच्चों की खेरत नहीं समझे नबस्ते एए कहा अंदर बुसी जा रही है ये पुलिस टेशन है तो मैं कहा कह रही हूं कि ये भैसो का तबेला है कहा ए तेरा साब अरे क्या बात है मुझे बता छोटे-मोटे केस तो मैं समाल लेता हूं अगर तुम्हारी इज़त पर किसी ने हाथ डाला है तो मुझे उसका नाम पता बताओ अरे मैं उसकी इज़त पर हाथ डाल कर तुम्हारी इज़त वापस ले आऊँगा ए तुझे हवालदार किसे बनाया रहे? मेरी मा ने हम समझ गई क्या समझ गई? यही कि तेरी मा ने तुझे हवालदार किस लिए बनाया? किस लिए? ताकि तुप पुलीस में भर्ती होकर सरकारी खर्च पर ये पता कर सके कि तेरा बाप कौन है? एक! क्या वक्ती है? अंदर कर दूँगा! हाथ लगा के तो देख साले ऐसा कारंट मारूंगी कि तुँ वापस अपनी मा के पेट में घुष जाएगा हे लगी! क्यों चिला रही है? मैं ही नहीं सारा हिंदुस्तान चिला रहा है कि गुंडाराज खतम कर दो मगर तुमको क्या? इधर उदर घूमे आग घंडे की ड्यूटी में साथ घंडे सोए पगार लिए और चल दिये घर कोई मरता है तो मरे किसी की इज़र लुटती है तो लुटे मैं पूछती हूँ कि सरकार तुम्हे किस बात के लिए तंखा देती है सरकार मुझे तंखा देती है गुंडागर्दी खतम करने के लिए और भोले भाले इंसानों पर हो रहे जुल्म को मिटाने के लिए क्या ये बच्चे तुम्हे भोले भाले नहीं लगते ये और चोरिया डाकू लगती है बिलकुल नहीं अरे तो फिर इनकी जान की इफादत कौन करेगा कौन है ये लो पूरी रामा इन खतम हो गई और ये अब पूछ रहे कि रामचंद्र जी कौन थे कौन थे? तेरे बापू राधा, राधा कम्री को पान बापू बापू राधा के बापू हमारा पेंधरने के लिए बापने ये क्या कर लिया बापू हमें भूख लगेगी तो हम पानी पिकर सो जाएंगे साहब मेरा पती निर्दोश है हमारे पेट भरने के लिए इन्होंने दूसरे का पाप अपने सर ले लिया है कौन है वो आदमी जिसने तुम्हे मजबूर किया यश्वंत साहब अगर मेरे जबान खुली तो वो मेरे बीवी बच्चों को मा ढालेगा बाप का राजे क्या साहब मैं बताती हूँ वो साला मुद्टू जात का कसाई है जानवरों को तो काटता ही था अब आदमीयों को भी काटने लगा है काँ रता वो बाच्चा मंडी में मुद्टू कसाई गाने था मुद्टू कसाई कौन है मुद्टू कसाई गाने था चलबाई मुद्टू कसाई गाने था मतोना, मतोना, मो पुलीस वा धूल रहा तुमको काने दे उसे क्या चाहिए तरह को, आदा किलो आदा किलो देश को काना भाय? मुट्टू कसाई काई मुट्टू कसाई मुट्टू कसाई उपर है उपर सब बक्रे वही काता है तेरे को भी करते है तो जा जाना वं झात, दोijuana, पोना राहँ जोली年的 मेडनी जा भी कि प्रए्य दोaking प्रए्यों सक्कॉड्य हा शोगे भल बन्रहा มझे हुँ कि अरुछ अरुछ बाद्ख बाद्ट का अर्ष कि अर्ष ट्रीज आरुद आर शीव भून कि अरुछ और युछ में तो बाग खियांग क्जजडर रिंग किस अ की एंग की एंग坐ाइ कि का एंग एंग किंजडर व एंग यहाँ जाऊ Gemeंऑए तृम्यार confession झाल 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 अरे वास साब मज़ा आ गया क्या हंगामा कर दिया तुम्हें पूरे शेहर में पब्लिक से तुम्हारा नाम ले रही है इंस्पेक्टर है या तूफान हवा की छोकी की तरह आया मुतू की हंडिया फोड़ी और आंधी की तरह चला गया क्यों बे अभी मुंडी चुका के क्यों बैठा है अब दिखा दादा गिरी दोई फटके में हावा पतली हो गई अरे साब तुम्हारे जैसे करक अफसर दोचार और पेदा हो जाए तो पूरी बंबई का कल्यान हो जाए तो फिर कल्यान का क्या होगा क्यों तेरा बाप कल्यान में रहता है क्या चलो जाने से अरे साब मतलब की बात तो अभी तक हलक में अक्की हुई है तो जल्दी बखो अरे-अरे साफ ठेलो अरे साफ, दिल की बार जबान पर लाते-लाते लड़किया जवानी से बुढ़ापे में पहुंच जाती है और तुम चाहते हो मैं अपनी दिल की बार धर से बार निकाल दू जैसे कि इधर से अधनी डाली और उदर से आद्वी का वजन बार निकला ताइम लगता है, शर्माती है न आपको भी शर्माती है ये घागरा चोली वाली लड़किया आपकी पतलून वाली लड़कियों से ज्यादा शर्मीली होती है कहो तो शर्मा के दिखाओ शर्माव ना तुछ से तो मेरी मा न शर्माए मैं क्यों शर्माओ चलो, जाओ भी यहां से दिल की बात कहे बगएर बिजलिया से हिलने वाली नहीं गनपात जी, इनकी जो रपोर्टे लिख लो प्लीज ये दिल का मामला है साभ इसकी रिपोर्ट साही से नहीं खून से लिखी जाती है और वो भी कादस पे नहीं दिल की किताब दे ये क्या है या साहब के दो बच्चे है अरे एक बार शादी कर ले तेरा साहब पूरे दर्जन पैदा करके घर में पुलीस टेशन खोल दोगी चले बोटो गया देरा चले यहां से निकल नहीं जाओंगी बोलो क्या कर लोगे अब ये अगर सच मुच की मर्द हो तो अभी ये हात कभी नहीं छोड़ना साहब क्यों करण लगा क्या साहब ये बिजली करण वाली का हाथ है चटका मारे तो दूर फेख देती है और चिपक जाए तो कोई छुड़ा नहीं सकता क्या समझे हाँ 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 लूरू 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 बैक मारती है परंट मारती है देखो ये लड़की करंट मारती है बैक मारती है बैक मारती है ये काली नागिन का है नमोना बैक मारती है ये डंक मारती है देखो ये लड़की करंट मारती है बैक मारती है परंट मारती है देखो ये लड़की करंट मारती है मुखड़े पे लड़के नैनों के पिंजरे ये दिल के पंची के पर गजर के मुखड़े पे लड़के नैनों के पिंजरे ये दिल के पंची के पर गजर के पिजरे में करके बंद मारती है देखो ये लड़की करंट मारती है बैक मारती है परंट मारती है देखो ये लड़की करंट मारती है पॉलीस इसको पकरती नहीं है पॉलीस इसको पकरती नहीं है ये करके आकसीडेंट मारती है देखो ये लड़की का रंट मारती है पहक मारची है पारंट मारची है देखो ये लड़की करंट मारची है जिसकी नजर के जादू से बचना जिसके इधर की खुश्बू से बचना ना जाने कौन सा ये सेंट मारती है, देखो ये लड़की करंट मारती है प्रांसेंग, गुड़ मॉर्निंग, क्या बात है? कोईलजन्ट मेसिच? नहीं साथ, मैं अपने काम से आया हूँ अपनी बहन के शादी के लिए हैड ओफिस में कर्स के लिए दरखास दे थी, लेकिन नामनजूर हो गई साथ बहन की बारात तिन दिन के बाद आएगी लेकिन डोपियों का इंतिजाम नहीं कर पाया हूँ साथ अगर बारात वापस लॉट गई तुम्हे किसी को मुह दिखाने के काबिल नहीं रहूगा साथ बैठो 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 हमत माना हर बैठो राम सिंग जी तुम्हारे बहन के शादी के लिए कितने पैसे चाहिए सेर्फ करीबन 20,000 रुपियों की ज़रुवत है यह लो इसे बैंक में ले जा और आपनी बहन के शादी की तईयारी करो बहन जी बिल बन गया पैसे दे दिये तो गहने पैक करने में इतना टाइम क्यू लग रहा है मैं अभी पता करती हूँ सुनिये आपको सेटी बुला रहे हैं मुझे क्या बात है सेट जी सोच रहा हूँ जब पुलीस वाले जर्म करना शुरू कर देंगे तो इस देश का क्या होगा क्या मतलब अवल्दार साहब ये जाली नोट किसी और दुकान पर जाकर चलाएए जाली नोट लेकिन ये रुपाई तुम्हे अभी अभी बैंक से लेकर आया हूँ तो फिर बैंक में जाकर पता कर लीजे ठीक है तुम्हे आई रुको में आप याता हम पर कहां जारे भीया ये जाली नोट उनके मुवटे मारने क्या है ये जाली नोट? जो तुम्हारे कैश ये दिये है तो अद्यमाग तो खरब नहीं हो गया है कभी सुनाए के बैंक से जाली नोट मिलते है कभी नहीं सुना था लेकिन अज सुन भी लिया और देख भी लिया तुम जाते हो या मैं पुलिस को बलाओं पुलिस को बलाने के कोई ज़रूरत नहीं है पुलिस वाला तुम्हारे सामने खड़ा है हवल्दार राम सिंग हवल्दा साहब ये सरकारी बैंक है शराब काटगा या अफीम चरस की दुकान नहीं जहां से आपको चाय पानी के लिए कुछ मिल जाए सिर्फ चाय पानी ही नहीं मैं आपको डाल रोटी भी खिलाओंगा और वो भी साथ बाई बारा की खुली में अगर तुम पुलिस वाले हो तो मैं भी काईद कानू से अची तरह बाकिफ हो मुझे आरेस करने के लिए तुमार पस वारंट है जाएए पहले आरेस्ट वारंट लेकर आईए जाता हूँ आरेस्ट वारंट के साथ-साथ मैं तुम्हारे बाब को भी लेकर आऊँगा मेरा भारत महार मैं कमल बोल रहा हूँ कीचर से बोल रहा है कीचर से नहीं दल दल से बोल रहा हूँ क्यों वाहां भी बैंक खोल के रखी है क्या बैंक खुली नहीं है जो खुली है न वो भी बंद होने वाली है दामाद जी मैंने बड़ों-बड़ों की बंद कर दी है मेरी कौन बंद करेगा तुम सिर्व वन लाइन स्टोरी बताओ जान जान बने का दान झाल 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 है झाल झाल कि एप घसे पूल थाहर वन ऊपआता न को रहाँ हैं इा हैं आ टुछ सक secretary कля कि औरिया चलब पर बस बहुत सित्वा नहां जुड़ाई ओो पराईयदा नहां सित्वान당 टुड़ाई फैप जौर परणोड़ा ऑट हाम पाने ए जुड़ाईय जू जुड़ाईस पन्हों जुड़ाई प्रप्राइ। प्रॉट। हुआ हुआ! इसा हुआ निसा! प्रॉणा रहा हुआ इसा हुआ करो राए करें आगे, करें पहा हुआ कर दिया हुआ रहा हुआ आहा हुआ मेरे पती ने जाल दी नहीं है उनके जाल नहीं गई है याद मेरे पती नहीं हत्या है हत्या है उन लोगोंने मेरे पती को बहुँ डारा सोटी क्या दामाद जी? क्या बोल्दा था अवाल दर आपको? पुलिस को बुलानी की जुरूत नहीं है पुलिस वाला तुमारे सामने खड़ा है अवाल दर राम सिंगा जुरूत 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 जुर आपको थैंक यू बोल और गुश जानु अरे राम थैंक यू लीडी का फोन आया था इससे पहले की बात बिगड़ जाए बैंक से सारे जाली नोट हटा दो दामत जी जी कल सुबह तक नोट बदल दी जी एका हाँ क्या हाँ क्या है वेल जाँ क्या है अप्रेट राम क्या हेगเหाँ क्या है क्या है क्याए वेल भी भी तो को हुआ है? हुआलतार राम सिंग के गतल में किन लोगों का हथ है? कौन राम सिंग? मैं किसी राम सिंग को नहीं जाता ह। 25 साल पहले इसी तरह बैंक में जाली नोडों का धंदा करने वाले एक कैशियर और अकाउंटन्ट है मेरे पाप का गतल करके राम सिंग की लाश की तरह रेलवे के पठली पड़ डाल दिया था उनकी जान बचाने के चक्कर में तू अपनी जान खाओ पड़ेगा Mेरा दामाद में बी पूरी तरह है कोई राशता दिखा रॉचा का जान दू अजय को बन्दूख कर किसको तब उठाला जब मरा बाप आएगा बोस ये हाइदरावदी फटका क्यों इसलिए के दीन रयाल बेकारी को राजा की कुर्शी पर बिठाना भी जानता है और किराना भी समझे लेकिन मेरा कुसूर क्या है कुसूर नमबर वन तुम आख बंद कर के सोचे हो क्या जोक मारा बॉस आदमी आख बंक कर के नीँ सोगा तो कैसे सोगा है इस दंदे में आदमी सोता भी है तो आंखें खोलकर वरना पुलीस वाले आंखों की नीन कभ चुरालेंगे पता भी नहीं चलेगा चिमनलाल अरे ऐसे कैसे चूरा लेंगे बॉस हम कोई अनाडी है क्या अगर अनाडी नहीं हो तो बैंक मेनिजर कैसे गिरफतार हो गया चिमनलाल अगर तुम ये चाहते हो के हम तुम से तुम्हारी जिन्दगी न चीने तो बैंक मेनिजर के कोट में बयान देने से पहले तुम्हें उसकी जिन्दगी चीननी होगी लेकिन बॉस वो मेरा दामाद है मेरी बेटी का सुहाग हो तुम बेटी के सुहाग की बात कर रहे हो मैंने अपनी जान बचाने के लिए अपनी बेटी की जान ले ली, समझाए। मैं समझ गया बॉस, मेरा दामाद अदालत तक नहीं पुछेगा। That's better! Hello Patnaar, तुम्हारा क्या ख़बर है? Top of the world, absolutely no problem! तुम इसी तरह अपने मुल्क में हिंदुस्तानी नोट छापते रहो और हमें भीजवाते रहो He's a nurse, तुम्हारा जिया जाओ, तुम्हारा माल त्यार है Don't worry, I'll be there John, जाली नोटों की डिलिवरी के लिए, रात मैं हंकांग जा रहा हूं लेकिन इस बार तो आपका दामाच चाली नोटलाने वाला था तुम फिकर ना करो, उसके बच्चे मेरे साथ जा रहे हैं मेरे नवासे, ये काम अब वही कर रही है ये कुछ हमारे खिलोग पॉलिटिक्स तो नहीं कर रहा है चुप करके बाइठा कल तुम खुद कोट में रहना अगर जरा सा भी खत्रा नजर आए तो चिमनलाल के दामाग को गोली मार देना कर दो कर दो मून भीटिक्स फको कर रहाए वा कमाल कर दिया है धोती फाड के रुमाल कर दिया खोलो मेरे दामाद का मूँ तो यह अपने जगे से हिलेगा नहीं अगर हिला तो गोली अंदर और तम भाहर अरे राम तू आम आए इंस्पेक्टर जैकेशन पॉपपदानी अरे तु अकेला हमारा कुछ ने विगाड सकता है टे एए प्रस चाहतर है मैं पहले आईजी से बात करता हूं बाद में तुम लोगों के साथ चलूंगा मैं खुद स्फेक्टर जैकेशन मैं आई जी खन्ना बोल रहा हूँ आई जी साब, मिनस्टर चिमनलाल जी आपसे बात क्या नच चाहेंगे अच्छा, दो फोन उस चोर को यस सर, लीजिये मेरा भारत महान, क्या हो रहा है नेताओं का अपमान क्या हो रहा है यह सर, एक मामूली इंस्पेक्टर उठता है और सिधे मिनिस्टर को एरस करने चला आता है जी मलाल, अगर एक छोड़ी सी चीटी भी हाथी की सून में घुच जाए तो वो हाथी को नानी याद दिला देती है इस्पेक्टर जैगिशन भी तुम्हारी सून में खुच चुका है बलाई इस ही में है कि तुम अपने जूते सर पे रखके अपने आप हतकरी पहन के सीधे पुली स्टेशन चले आओ यह आप क्या मजाग कर रहे हैं सर हमारे और आपके तालुकात इतने सालों से है सुनो चे मनलाल मैंने इस्पेक्टर जैगिशन से कह दिया है अगर आप लोग खुच चलके पुली स्टेशन नहीं आए तो वो आप लोगों को बेदरक गोली मारतेगा बाकी मैं संभाल लूँगा कमीना साला वक्त में पल्टी खाता है आज तक साला कुता बनकर हमारे सामने अपनी दुम हिलाता था आज साला हमको कहता है कि अपने जूते सर पर रखकर पुली स्टेशन आजाओ तो रखो जूते अपने सर पर और चलो पुली स्टेशन ज्यादा सिकंदरी दिखाने के कोशिश मत कर वरना चटके में वर्दी उतरवादूंगा तुम मेरी वर्दी तो बाद में उतारेगा मैं तेरा क्या-क्या उतारता हूँ वो तेख यह अच्छा नहीं किया है जै किशन तुमने नहीं किया है अच्छा सोय हुए शेर को जगा दिया है तुमने हमारे हाथ में हटकडी डाल कर सडक पर घुमाया नहीं बल्कि हमारे जखमों पर नमक रगना है तुमने बहुत इंसल्टी किया है हमारा हम तुमको माफ नहीं करेगा यह मिस्टिक का सजा देगा हम मेरे पास इतने सबूत है तुमारे खिलाफ कि अगर तुम उल्टे लटक कर भी कोशिश करोगे तो भी 20 साल तक जेल के सलाहों के पीछे ही सडोगे अरे हम वो गुड नहीं जिसे तुम जैसे चिटे खा जाएं हम तो चचुंदर है चचुंदर है अगर साप के मुझ में भी फस जाए ना तो वो ना निगल सकता है ना उगल सकता है निगलेगा तो मर जाएगा उगलेगा तो आंधा हो जाएगा साला आच्या निगलेगा तो आनधा हो जाएगा अच्छा बोल लेत्युट गवरी कभाई सचरल सर ऑजी मेरे पती यह है अे?", यह है मेरे पती Hi..! Thank you sir चला बड़ नहीं भीया हमें तुमसे अकेले में कुछ बात करनी है अच्छा चला खम खम बड़ क्या बात एक बात कहूंगी ना तो नहीं कहोगे पहले बात तो बताओ पहले मेरी कसम खाओ अच्छा बाबा तुम्हारी कसम यह रुपए रख लो अच्छा बाबा आपने वक्त पर गौरी की मदद की हम आपके अहसान मंद है अच्छा हम चलते हैं अच्छा हम चलते हैं अच्छा चाहे तो भीगब जाओ गनपात भावी कैसी है बहुत अच्छी कबारी कौन है अप लोग हम सी वियाई ऑफिसर से इन दोनों ने कंप्लेंड किया है कि आप इनसे रिश्वत माग रहे हैं और यह तों कर रहे हूं इंस्पेक्टर जै किशन यूर अरेस्ट मेरा भारत महान सिस्टर ने लेली ब्रदर की जान हरे कृष्णा हरे राम क्या फाइदा हुआ इमांदारी का जूता चाट करा जिस कानुन के लिए तुम इतनी फाउसदारी कर रहे थे उसमें तुम्हारी मदद की लेकिन हम तुम्हारी मदद करेंगे जैसे यहां से छूटेंगे सबसे पहले हम तुम्हें छुडाएंगे सरकारी नोकरी चली जाएगी लेकिन हम तुम्हे नोकरी देंगे अपने सर पे अपना जूता रख कर गूमने के जैसे हमें गुमाया था ए गुरगुर कर क्या देखता है भे तू कुछ ने कर सकता समझा अरे कुछना हरे राम देख देख कैसा देख रहा है चलो तुम दुरे को चल ले एक तमीच से बात करो यह मेले है हम मिनिस्टर है और अभी तर जुर्म सावित भी नहीं हुआ है और नहीं होगा चलो चलो हम जा रहे हैं मुन्ना लोट कर वापस भी नहीं आएंगे मुन्नी ये लो इसे जबते रहना कहना हरे कृष्णा हरे राम मंतरी चिमनलाल और मेले बद्री परसाथ को ये अदालत बेगुना मानते हुए बाइजद बरी करती है हम तो छूट गई जैकिश्यन लेकिन तू नहीं छूटेगा क्योंकि तुझे चुडाने के लिए आप या तो भगवान आए या नंदू और भगवान आता नहीं है और नंदू को हम आने नहीं देंगे मेरा भारत महान हरे कृष्णा हरे राम नंदू हरे कृष्णा हरे कर दो से एफ दूटेगा अजया हरे कि अप्रस्टेगा अजया हरे कृष्णा हरे कि दूटेगा और यावान दूटेगा गरम गरम उच चली चली मेरी पता हाँ तू कहाँ चली लगे नखो कर तुझे कहीं मेरा प्यार दिठा है गली गली आजा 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 मुझे लगा इशक दा रोग को ही दवा करो मेरे पास पे तब लोग मिल कर दुआ करो मुझे लगा इशक दा रोग को ही दवा करो मेरे पास पे तब लोग मिल कर दुआ करो मेरे बुआ करो मेरे लोग मिल कर दो दुआ करो मेरे रोग बासो मेरे अजा आजा आजा पंची पिंजरा तोड़ गया दिल मेरा मुझे को छोड़ गया हो किसी को कुछ ना रों तो जाओ पता करो मुझे लगा इशक गारोग को ही दबा करो मेरे पास पे तब लोग मिलकर दुआ करो जल्दीना अगर दवा होगी मर जाएंगे दिल के रोगी जल्दीना अगर दवा होगी मर जाएंगे दिल के रोगी लोगो जोगी ले लिया है हमने जोग हमको विदा करो मुझे लगा इशक गारोग को ही दबा करो मेरे पास पे सब लोग मिलकर दुआ करो मुझे लगा इशक गारोग को ही दबा करो मेरे पास पे सब लोग मिलकर दुआ करो आदालत इंस्पेक्टर जैकिशन को रिश्वत लेने के इल्जाम में ठेरिये जजज सहाब चल्ट साले आडर आडर गलत फैसला मत सुनाईए जजज सहाब फैसला गलत है या सही ये तुम कैसे जानती हो मैं नहीं जानती लेकिन ये आस्तीन का सब जरूर जानता है और अभी आपको भी बताएगा बोल साले बोल बताता हूँ जजज सहाब बताता हूँ इंस्पेक्टर जैकिशन, तुम्हें बाइजदत बरी किया जाता है नंदू को हिरासत में लिया जाए और उस पर मुकदमा चिलाया जाए चले, जल तांकि बजली साथ, साथ अरे यार, बदरी, यह लड़की तो हमको चुना लगा के गई है तो मैं क्या करूँ, पान लगाओं ओ, यह लाइट कैसी आफ हो गई ते जल्दी लाइट जलाओ अरे, कौन है तू? रावन के लिए, राम और कंच के लिए किशन इस्प्टर जय किशन? अंदेरे में भी अपनी माउथ को पहचान लिया है अरे, तुझे तो अंदर करवा दिया था, तू बाहर कैसे आ गया? जिस तरह नंदू अंदर हो गया है क्यों, आगे से उं और पीछे से पू निकल गई? मैं तुम दोनों को भी नहीं छुड़ूँगा ए तू हमारे अड़े पर आकर हमको ही दंकी दे रहा है अड़े तो रंडी और भड़वाओं के होते हैं तुम को नो ये तो पता नहीं अरे रामा, हरे क्रिष्णा या बदल, हम लोग क्या है? इसके बाप हैं अरे हम लोग तरी धंकियों से डरने वाले नहीं हैं ये जैकिशन तो हमारे लिए मुसिबत बन गया है आप फिगर मत करिये मंत्री जी मैं साले जैकिशन का तो ऐसा इंतिजाम करूँगा करूँगा, करूँगा किसी करूँगा में मेरे भारत महान का सत्यानाश हो गया है Only talking, me talking, madri talking and you be talking I.G. I.G. नहीं, I.G. आँ, भई, खरना, I.G. लेकिन जो करना है वो करो, बोलो नहीं क्या करना है और क्या नहीं करना ये आप मुझे समझाने की कोशिश मत कीजिए जैकिशन जैसे कई सर्फिरे अफसर मेरी जिंदगी में आए और चले गए लेकिन मैं वही का गई हूँ जान से मार डालने की धंकी देने का मतलब ये नहीं कि जान से मारी देगा अरे मारी दिया तो क्या कर लो गया आप क्या समझते हैं कानून नीन की गोली खा कर सो रहा है कानून सो रहा है या जाग रहा है या मुझे नहीं मालूम लेकिन जब से साला वह दंकी देकर गया है ना मेरी नीन हराम करके गया है एमेले साहब जो गरजते हैं वो बरसते नहीं ओ हो ओ हो तो आप उनके बरसने का इंतजार कर रहे हैं कि वो बरस जाएं और हम तपक जाएं उसके बाद आप उमारी लाश पर सलामी देने आएंगे आज से इंस्पेक्टर जैकशन जो भी कदम उठाएगा मेरी निगाह के ताहरे में होगा करेंपे बरसते हमस्ति बरस जाएगा गॉण एव नहांने okay वजए दो सब्सक्राइब एक तर्खें फजब आप ग्ष॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥॥ तुम आवसी हैं? यह खून मैंने नहीं किया है। जानता हूँ कि यह खून तुमने नहीं किया है। क्योंके गत्ली की खबर मुझे साथ मिनट पहले टेलीफोन के जरीए मिल गई थी। और कोई भी कातल कातल करने के बाद साथ मिनट तक लाश के पास बैठा नहीं रहता। लेकिन तुम हो कौन? मैं बता दाँ सर। तुम? यह मेरा भाई राम है। क्या? तुमारा भाई? हाँ सर। यह मेरा जुरा भाई है। सारी दुनिया जानती दी कि मेरा एक भाई है। लेकिन किसी ने इसकी शकल नहीं देखी थी। क्योंकि हमें शाम से दूर रहा तुम्हारा मतलब है कि इतने दिनों से मैं राम को इंस्पेक्टर जेकिशन समझता रहा यह सर्थ तुम्हारा भाई इतने दिनों तक कानून के साथ मजाग करता रहा और तुम चुपचाफ तमाशा देखते रहे वाई दिन्ट यू इंपॉम मी सर्राम ने मज़े कैद कर रखा था एक दिन जब मैं मंदिर के बार माँ का इंतजार कर रहा था तो इसने मज़े क्लोरफांस नागर बेहुश कर दिया मा के आने तक इसने मेरे जिसम से वर्दी उतार कर खुद पहन ली और राम से इंस्पेक्टर जैकेशन बन गया लेकिन राम जानता था कि माँ उसे देखते ही पह चान लेगी क्योंकि हम दोनों सिर्फ एक ही फर्क है आँखों के रंग का उसने बगी आसानी से आँखों का रंग भी बदल दिया दुनिया के साथ से माँ भी दोखा खागी कि ये राम महीं इंस्पेक्टर जैकेशन है राम तुम्हें ये सब करने की क्या दूरू होती मैंने दिन रात महनत मजदूरी की ताकि मैं किशन को पढ़ा लिखा कर इंस्पेक्टर बना सकूँ और ये हमारे बाप के कात्लों को फांसी के फांसी के फंदे तक पहुचा सके लेकिन मेरी साथी महनत पर पानी फिर गया बाप के कात्ल तु दूर रहे उन्होंते भावी का भी कदल कर दिया और ये कुछ नहीं कर सका इसलिए मैंने केशन से ये वर्दी छीन कर पहनी और दस दिनों में वोकर दिखाया जो ये मेरा भाई दस साल में नहीं कर पाया और तुम खुद कहां पहुँच गये राम जो फंदा तुम उनके गले में डालना चाहते थे वही फंदा उन्होंने तुमारे गले में डाल दिया है अब तुम सिर्फ कानून के मुझरिम बन कर रह गए गये है आपका कानून और कर भी का सकता है उसने हमेशा गुनेगानों को बेगुनाओं को जगड़ा है क्योंकि ये अंधा जो है हमारा बाप मारती है या मादा लग के सामने चीखती रही चिछलाती रही किर्जट साब यह आत्मा हत्यान नहीं हत्या है लेकिन लेकिन मेरी मा की आवाद आपकी कानून के कानों तक नहीं पहुंची जब तक मैं अपने पता के हत्यानों की जान नहीं ले लेता मैं चैन से नहीं बढ़़ूँगा अराम अब तुम कुछ नहीं करोगे इंस्पेक्टर शर्मा का कतल करना और उसके बाद मुझे फोन पर इतला करना यह सब तुम्हारे दुष्मनों की सादिश थी जिसमें तुम पिस्च चुके हो क्योंकि जिस खंज़ से इंस्पेक्टर शर्मा का कतल हुआ है उस पर तुम्हारी उंग्लियों के निशान आ चुके हैं और अब किसी भी हालत में तुम्हे फासी के फंदे से कोई नहीं बचा सकता मैं बचाओं अपने भाई को वो निशान मैं मिटा दूँगा तो खंजर पर तुम्हारी उंग्यों की निशाना जाएंगे अब सिर्फ एक ही तरीका है अगर मुझरिम चाल चल सकता है तो पुलिस वाले क्यों नहीं आज से किशन वही करेगा जो राम चाहता है राम कुछ दिनों के लिए तुम उस हंदेरे में चले जाओ जहां तुमने किशन को रखा था और किशन तु फौरण अपने पुलिस टिशन पहुचो और उन हराम दादों को ये पता चलाने दो किशन की उंग्लियों के निशान कहां गाइब हो गए है कुएक भाई कबले राम चलो मिन साथ सर शर्मा जी का गातिल फरार हो गया है लेकिन उसकी उगलियों के निशान आड मिल गये है आई सी वो आदमे भी मिल जाएगा जिसकी उगलियों के निशान है वह अरनि इन्स्ऩेक्टर मातुर से बात करवाओ यप सर इन्स्टप्टर मातुर एर हाई जी खन्ना बोल रहा हूँ यह सर इंस्पेक्टर जैकेशन कहा है वो मेरी आखों के सामने अपने पुलिस टेशन में गया है सर वाट ये कैसे हो सकता है इंपॉसिबल उसने तुम्हारी आखों में धूल जोक कर इंस्पेक्टर शर्मा का खून कर दिया है अंदे जग देखो इंस्पेक्टर जैकेशन कहा है उस कमरे में खुलाईों ने बाए उन्होंने दर्वाजा अंदर से बंद कर रखा है और किसी तरीके चे खोलते ही नहीं दर्वाजा तोड़ दीजी आईए ही इक सर, ही ओि सर, ही जाफंद जाफंद मने जाफंदयी दर्वाज के लिए हाई, साम किशिन, क्या हुआ साम को? यह तो तुझे अपना दुश्मन समझता था मा इसे भी राम की याद आ रही होगी इसलिए मुझे प्यार करके अपना दिल बहर आ रहा है अगर तेरी निगाए मेरी आँखों पर ना पड़ती मा तो तुझे भी यह लगता ना? कि तेरा दाम आगे है? हाँ, बिटा आँखें तरस गई है उसे देखने को और एक वो है कि दिल को पत्थर करके बैठा है मा को मिलने भी नहीं आता अरे मा, क्या फरक है उसमें और मुझें सिर्व आखों का ही ना हो सकता हो नकली आखें लगा कर यहां रहकर चला गया हो यही मजा के रहा था मा चल बड़ी भूग लगी है बहुत दिनों से बच्चों के साथ बड़कर खाना भी नहीं खाया आज जी भर की खाऊंगा ऐसे गया देख रही मा देख रही हूँ मुन्ने और बिट्टू कल आएंगे मुझे अचानक वापिस आना पड़ गया था तुम फिकर ना करो समझतार बच्चे हैं मैंने सारा इंतिजाम कर दिया अब महरबानी करके कल उन्हें एरपोर्ट से ले आना मेरी एक जरूरी मेट अब के एंडीय का हॉंक का आने वाला विमान बांबे बहुत चुका है इस हॉंक कॉंक कॉंक कॉंगा है पर रहे जागेशन तु यहां क्या रहा है मैं मुन्य और बिट्टूं का रहा हॉं ली ना आया हूँ अभी नईथ आभी इंफ्रमेशन मिली है कोई आदमी करूर उर्पय के इंदोस्तानी जाली नोट लेकर आ रहा है सरी आपके बच्चे इस रोगा बाई इस रोगा है बाई चल सामन, चलते को इतनी सारी शापन यह बड़ा भाग हमारा थोड़ी है किसका है यह जान अंकिल को देना है जॉन अंकर? कान जॉन अंकर? आयम जॉन दीडी दिन्देल का दोस्त थांक युवर्य मॉच वर्कम तुमारी जगा अगर माय आईजी होता तो अब तक वो इंस्पेक्टर जैकेशन अंदर होता और एक तुम हो जो अभी तक मंदिर में बैचका घंटा बजा रहे हो तो क्या करूँ? जबरदस्ति उसे गोली मार दूँ गिरफतार करने के लिए कोई तो वज़ा होनी चाहिए क्यों? शर्मा की लाश पर उसकी उंगलियों की निशान काफी नहीं है शर्मा की लाश पर जएकिशन की उंगलियों के निशान नहीं है किसी और आदमी की उंगलियों के निशान है यह देखिए यह दूसरा आदमी है को? यही तो समझ में नहीं आ रहा और जएकिशन की उंगलियों के निशान कहा गाइब हो गए? लगता है स्टोरी में ट्विस्ट है हमारे चक्रवियों को वो लउंडा एक जट्के में तोड़ गया मुझे तो डर लग रहा है यार चुप करके बैठ यार क्या बैठ यार मारी सोने से पहले ही छाता खोल के बैठ जाता है अरे अच्छा खासा अंदर करवा दिया था चाला उस लउंडिया ने सारा खेल बिगाड़ दिया आइडिया आइडिया? पेसा आइडिया मेरा भारत महार करो उस लउंडिया का कल्यां दुकान बंद, मकान बंद, कर्फ्यू लगाए क्या? कहा मर गई सब लो? कुकान अच्पान भारत मेरा करुछा था दृस्थ वेुा वे लचुँए अरे वासाप किया टाइप एंटी वारी है ना वारी है यह मैग लुलु, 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 लुलु परंट मारता है देखा ये लड़का करंट मारता है मारता है जायल को जी ये खरता नहीं है जायल को जी खरता नहीं है परंट मारता है देखा ये लड़का करंट मारता है रंट मारता है देखा ये लड़का करंट मारता है जायल करंट मारता है जायल करो जायल करंट मारता है भी ओो प्राच मारता है इस बायल मारता है जैसे मैं इसके लग दिख जाओ जैसे इसे पेप करना सिखाओ जैसे मैं इसके लग दिख जाओ कैसे इसे पेप करना सिखाओ सर पे मेरे प्रेम ग्रंथ मारता है देखा ये लड़का करन्थ मारता है ग्रंथ मारता है ग्रंथ मारता है देखा ये लड़का करन्थ मारता है करती रही हो ये है वो ही आ है कोई दूजा पर पी रही हो मैं जिसकी पूजा ये है वो ही आ है कोई दूजा लुखडे पे कौन सा ये रंग बारता है देख्वा ये लड़का का रंग मार चाहे पर रंग मार चाहे पर रंग मार चाहे ताटी जी ताटी जी अमिता बच्चन का गाना आ रहा है पहले सबजी तो काट लूँ सबजी बाद में भी कट सकती है अमिता बच्चन बाद में नहीं आएगा क्यों आमिता बच्चन तेरा रिष्टदार है क्या वो मेरा हीरो है एक विशेश सूचना ये टीवी वाले सारी सूचना समाचार में क्यों नहीं देते चलो बिट्टू बिनाका लगाएंगे चलो खबर मिली है कि जाली नोट चलाने वालों का एक आदमी पुलिस के हातों से बच निकला है लेकिन उसके पास से बरामत ब्रीफ केस से पचास लाग रुपे के जाली नोट बरामत हुए है ये विक्टी जॉन है ब्रीफ केस इसी के पास से बरामत हुआ ये ब्रीफ केस इसे एयर पोर्ट पर किसी पैसेंजर ने दिया, पुलिस उस पैसेंजर की तलाश में है पुलिस कमिशनर चमशिर खान ही हो, हलो सर मैं किशन बोल रहा हूँ, आज ये किशन बोलू क्या बात है, सर नकली नोटों के कारोबार करने वाले गैंग लीडर का पता चल गया है, सर, क्या, कौन है वो, सर वो इनसान जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते, तो फिर उसका देंदयाल क्या बात है किशन बेटे, क्या कोई ड्रावना सपना देखा है, ड्रावना सपना नहीं देखा देंदयाल आज मैंने तेरे जैसे देश्डोही का उसनी चाहँ देख लिया है, कमा, गयारा I said, get up, you bloody smuggler पर खुर्दार हम कुट्टों के भौपने का बिलकुल बुरा नहीं मानते तेरे सामने कुट्टा नहीं एक पुलीस अफसर ख़़ा है येलो हटी और दर्वादे पर जाकर बैट जाओ मालिक की रखवाली करते रहो रोज हटी मिलती रहेगी किसके हिस्से में हट दी आएगी ये तुझे आज पता चलेगा अराम सादे इस्पेक्टर जैकिशन एक जड़दर शहरी के साथ ये सलुक किया जता है सेर आप इसे नहीं जानते ये एक जड़दर शहरी नहीं बलके एक स्मगलर है ये वो खुदगर्द इंसान है जो खुद को दौलतमन बनाने के लिए पुरे देश को गरीबी के कुवे में धगल रा है जानता हूँ तुम घर जाके आराम करो ये केस मैं संभाल लूँगा आपको जितना समालना था आप समाल चुके मैं समाल यहां से जा पाओगे तो समालोगे ना कौन रोकेगा मुझे तुम्हारे तो मासूम बच्चे है ना मेरे नवासे वही तुम्हारे पैरों में बेडियां बन जाएंगे मेरे बच्चे? हाँ हाँ भाई तुम्हारे बच्चे दीन बयाल के पास हर मर्ज का इलाज है यह तस्वीर जरा देखनो जाली नोटों से भरा हुआ यह बैग जब तुम्हारे बच्चे जान को दे रहे थे उस वक्त हमने यह फोटो ले ली थी इस तस्वीर को देखकर तुम्हारे बच्चों के साथ तुम्हें भी गरफतार करने में मुझे बिल्कुल देर नहीं लगेगी एक तरफ एश और आराम की जिंदगी और दूसरी तरफ जेल की चक्की बच्चों की तबाही यू प्लड़ी प्लाह मेला तुझे पशाने में साथे रो गई यह तुम्हारी अपनी गल्ती है और इस गल्ती की सजा यही है कि तुम अपना जमीर डिल और दिमाग हमारे हवाले कर दो जैकिशन मैं कबसे आफिस में तुम्हारा इंतजार कर रहा था कहां है वो अरामजादा कौन सर्थ वोही जाली नोट चलाने वालों का सरदार किसकी बाद कर रहे हम सर मैं उसकी बात कर रहा हूँ जिसके बारे में तुमने मुझे फोन किया था मैंने आपको फोन किया मैंने आपको कोई फोन नहीं किया मैंने आपको कोई फोन नहीं किया अब क्या कह रहे है मेरे कुछ समझ भी नहीं आ रहा है इसका मतलब यह है कि तुमने मुझे फोन नहीं किया नहीं तुमने तुमने तो मुझे ये भी कहा था कि उस गैंग का लीडर कौन है तुमें पता चल चुका है बिलकुल नहीं तुम जूट बोल ला हो यू आर लाइंग मिस्चर जैकेशन यू आर लाइंग तुमने अपने आपको उस आदमी के हाथों बेच दिया है अपनी इमानदारी का सौदा किया है तुमने अपनी इस वर्दी को निलाम किया है तुमने ये जूट है सर मैं कल भी मानदार था और आज भी मानदार हूँ खर्ट कल तक मुझे विश्वाद था के तुम्हारे पता की हत्या की गई थी लेकिन आज तुम्हारा ये रूप देकर मुझे यकीन हो गया है कि तुम्हारा बाप भी तुम्हारी तरह बैइमान था उस बैइमान की छोड़ी पकड़ी न जाए इसलिए उस कायर ने आत्मात्या कर ले तुम्हारा ये घुसा इस बात का सुबूत है जे किशन कि तुम अभी तक बिके नहीं हो लेकिन इतना यकीन के साथ कह सकता हूं कि तुम्हें खरीदने की कोशिश की गई है तुम्हें जान की धंकी दी गई है तुम्हें तुम्हारी मा को तुम्हारे बच्चों को दाव पर लगाया गया है सिर्फ एक बार उसका नाम बता दो मैं उसे पागल कुटे की तरह घसीटा हुआ सिदा फांसी के तक ले जाओंगा कोई तुम्हारा कुछ नहीं बिगागताएगा ये मेरा वादा है वो लो कौन है वो मैं कहे चुका हूँ मैं कुछ नहीं चानता जै किशन अगर चौबीस घंटे के अंदर अंदर तुमने मुझे उसका नाम नहीं बताया तो मैं तुम्हें सच पैंट कर दूँगा केशन मा अभी तक सुई नहीं मैं ये सब क्या सुन रही हूँ कमिशनर साब क्या कह रहे थे मा कमिशनर साब को धुका हुआ है मैं कभी ऐसे कर सकता हूँ इनके सर पे हाथ रखके पूल कि तु ऐसा कोई हलक काम नहीं कर रहा है जिसके कारण इनके सिंदगी पे आँ जाए मैं बच्चों की सर की कसम खा कर कहता हूँ मैं ऐसा कोई काम नहीं कर रहा हूँ जिसके वज़े से इनके सिंदीके पर कोई हाच भी आई इंस्पेक्टर जएकिशन बर्खुर्दार हम तुम्हारे बाप बोल रहे हैं बोलो बोलो नहीं बोल ये कहते हैं हम देख रहे हैं कि तुम कुछ थोड़े से बत्तमीज होते जा रहे हो मतलब की बात करो मेरे पास फाल तुम बात करने के लिए वक्त नहीं है सुनो अब ही अपने पुली स्टेशन जाओ और नंदू को रहा करवा के हमारे पास लियाओ तुम्हारा दिमाग खराब है पुली स्टेशन से किसी को छोड़ाना बच्चों की खेलने की चीज़ नहीं है जानता हूँ इसलिए ये काम तुम ही से कह रहा हूँ किसी नन्य बच्चे से नहीं और याद रहे ये काम आज ही रात हो जाना चाहिए जो भी होगा आज ही रात को होगा ये लाइट को क्या हो रहा है ये कमाल है यादासाइफ यादासाइफ नंदु भागया नंदु भागया कजया лисьएफ ऑस्तêmeट जी मैं नंदु बोल रहा हूँ आपकी कत पूतररशा ने कमालर॥ कर दिया मुझे पिंजडे के साथ ही ले उड़ा अच्छा जरा फोन उस कबूतर को देना जी सेर जी बर्कुरदार अगर तुम इसी तरह हमारा साथ देते रहे तो देखना हम थोड़े ही दिनों में तुमें कहां से कहां पहुचा देते हैं मुझे कहीं भी पहुचाने में तुमें बहुत ज़्यादा वक्त लगेगा लेकिन तुमें मिटाने में मुझे ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा साथ की तरह ठेड़ा चलने की कोशिश मत करो डीडी का मतलब है डेडली डेंजरस डेंजिरिस तो इस वक्त मैं तुम्हारे लिए हूं तुम्हें बारूद के ढेर में आग लगाने का बहुत शौख है ना तो लो सुन लो ये धमा का ये दो पास्टर्ड ये दो ब्रांच आफिस था अब देखना मैं तुम्हारे हैड आफिस कैसे उडाता हूं किल दट बास्टर्ड अधिस तीधे पुली स्टेशन चल नहीं तो खुपड़ी उडा दूए ये लडगी तुम्हारे दिमाब तो खराब नहीं हो गया अच्छा विजडी से लड़की हो गई दाल में कुछ काला है ये तो मैं उसी वक समझ गई थी जब तु बस्ती में मुझे छटक कर चला गया था लेकिन आज तेरी काली कर तूतों को भी मैंने अपनी आखों से देख लिया है तु इस वर्दी की आड में जो खेल खेल रहा है वो मैं तुझे नहीं खेलने दू जो तुम समझ रही हो वो मैं नहीं हूँ आमेर राम नहीं किशन हूँ तुम्हारे साथ का हमशकल भाई क्या हूँ तुम्हारे साथ क्या हूँ क्या हूँ क्या हूँ veil ठाच क्याब प्रिस्टम्सी प्राइब टुब हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु तुने गर बसने से पहले ही मेरा घर उजाड़ दिया तुने माबाप चीन लिये फिर भी में तुझे पूछती रही प्यार का एक हलका सा जोका आया जिंदगी में वो भी तुम से देखा रही गया अगर इंस्पेक्र मेरे साफ का भाए है तुम हिन मेरे साफ कहा वे भगवान? क्या प्योंदधक, क्या पाइ दून! मेरे भाए नाम तर पुल्चाओ देता तुम्हार पाइ कहा है तुम्हारे कहा है? मैरे नाम कहा है? वो कमें विसना समुझ जयाते हैं वर्षे, वर्षे किना जया गरेइस आप बुर्षेद आप गरे जया गरेइस यह दे नप किक्रया बुर्षे आप अल Имन... बुर्षे आप चिन Templfast रीं यह दे जदीकरया ध impact unda झाल झाल प्राम, अगर तुमने अपना भाई खोया है, तो मैंने भी अपना बाद और असर खोया है, लेकिन सिर्फ आंसू बहाने से ये नुखसान पूरा होने वाला नहीं है, सबसे पहले हमें उस खूनी दरिंदे का शिकार करना है, जिसी दर्दन पे, किशन ने अपने पन्जे कारे थे, कौन है वो दरी नसर? जो कोई भी है, अपने ही है, कोई गएर नहीं, वार किशन की पीट पर किया गया है, और पीट पर वार सिर्फ दोस्ती कर सकता है, दुश्मन नहीं, किशन को पता चलिया के गुनागार कौन है, लेकिन दुश्मन किशन से कहीं ज्यादा चालाक निकला, उसने एक शक्रव्यू बनाया, और अभी मन्यू को मार डला, लेकिन उसे ये पता नहीं के हमारा अरजुन अभी तक जिन्दा है, क्राम, अब तुम इस चक्रव्यू को तोड़ोगे, लेकिन अरजुन बनका नहीं, अभी मन्यू बनका, मैं समझे नहीं, ये बात सिर्फ हमें मालूम है किशन जिन्दा नहीं रहा, लेकिन दुनिया को हम ये बताएंगे, किशन को जान से मारने की कोशी जरूर की गई थी, लेकिन वो जिन्दा बच गया, हमें कैसे पता चलेगा के दोस्तों के भीड में वो दुश्मन को है, ये बटन तुम्हें उस दुश्मन तक पहुंचाएगा, क्या हुआ रहा हूं, इस तरह का बटन मैंने पहले कहीं दिखा है, तो फिर याद करो, कौन है वो आदमी जो ये हुँआ खुद के शन का हत्याँ है, दीन दैयल, ऐसे बटन तो दिन दैयल जी अपने कोट में पहनते हैं, कौन दीन दैयल? किशन के ससर, कहीं दीन दैयल ही वो शक्त वो नहीं है, जीसे किशन लिन अगख गरने वाला था, क्या भात करें सर, देन दैयल जी तो एक निंसान ह और वो इतने नहीं कि सकते कि अपनी बेटी का सुहा गुजार दे ये कल्यूग है राम यहां लोग अपनी जान बचाने के लिए अपनी बेटी की जान ले लेते हैं और तुम तो दामाती बात कर रहे हैं एन्यूवे सबसे पहले हम ये खबर कि किशन जिन्दायल तक पहुचाएंगे अगर दिन्दायल के हाथ किशन के खून से रंगे हैं तो वो हमारे सामने हर्गिज नहीं आएगा कोई ना कोई बहाना करेगा फिर हमारा शक यकीन में बदल जाएगा कि दिन्दायल ही वो शक्स है आगे, हमारी लिखे हुए कहानी हमी को सुनाने थैंक यू वेलकम कमिशनर, वेलकम फरमाईए, क्या खुश खबरी लाए हैं आप खुश खबरी नहीं है दिंदायाल जी बलके एक बहुत ही बुरी खबर लाया क्या हुआ इंस्पेक्टर जैकिशन क्या हुआ आजाया क्या गया कॉ कर रात उसे कुछ लोगों ने जान से मारने की कोशिश की थी लेकिन लेकिन क्या वो बच गया थैंक गॉड कहा है मेरा क्यशन पोलीश प्रिट हॉस्पटी ए जाण से कहना के हमारा काम अधूरा रह गया है कौन्छा काम सिर तीन दयाल के लिए काम करते हो और उसकी आखों का इशारा भी नहीं समझते है स्वरी सिर कहना के उसका एग्रिमेंट कैंसल कर दो राइट सिर जब है हुआ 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 है हर द सरे का ए हर ते अ हर जूए वजए जोजए ढए डॉक्टर साब, ये किशिन साब बच जाएंगे ना? अमारी ये ही कोशिश रहेगी एाएंगे जाएंगे एाएंव buddies बॉक्य सब्योखेग र兒ok बॉल ऑनकर ता्सानकर्णणख पींर da आज तुम्हें फिर मादने की कुशिश की गई? लेकिन कामे अब नहीं हुए, एक मर गया, दूसरा भाग दिया उसका वजीर सामने पड़ा है, आप मारते क्यों नहीं? अगर हमने उसके वजीर को मार दिया, तो वो हमारा बाश्या का जाएगा आपकी नजर काफी तेस है, हर चाल को पैचान लेते हैं सिर्फ इंस्पेक्टर जैकिशन की चाल को छोड़ कर जैकिशन की चाल? कुन सी चाल? जिस आदमी को हमने अपने हातों से गोली मारी थी उसने हमें पैचाना क्यों नहीं? अपनी जबान क्यों नहीं खोटी? बलके जंग का एलान कर दिया नंदू को मार कर हमारे गुदाम को आग लगा कर जॉन बैंकों में जितने भी हमारे जाली नोट हैं उन्हें वापस बंगवा लो कुछ दिनों के लिए ये दंदा बंद कर दो दीडी इस आइनस के पूछे पगेर कोई भी का मत करना और नपस्टाना होगा डीडी का दूसरा नाम लाइन है अगर जोर से दाड़ दिया तो तुम ने मुछ कमावा तुम ने मुछ कमावा तुम इस आइनस के अड़ में को आई किल यू इफ यू वाट शूट शूट डादी जी आगे चलो बेटा हाथ मुधोलो मैं नाष्टा लगाती हूँ वो तो हम लोग रोजी करते हैं आपकी तो हर बात मानते हैं इसलिए तो दादी इतना प्यार करती है तुमको मगर आज आपको हमारी बात मानी पड़ेगी कौनसी बात? आपको एक नाटक लिखना होगा कैसा नाटक? हमारे स्कूल में फंक्शन है उसके लिए हाँ बिटा नाटक तो नहीं लेकिन एक हकिकत जरूर लिखूँगे ओडर ओडर हाँ सिता देवी आप अपना बयान जाजी रखिये चेमानलाज और बदरी परसाथ ये दोनों ही मेरे पती के कातल है मेरी आखों के सामने इन्होंने मेरे पती का खून किया और अपने गुनाहों को छुपाने के लिए इन्होंने मेरे पती कीलाश रिल की पट्री पर रख दी जैच साथ आप इंदोनों को फार्सी के फंदे पर चड़ा दीजिए अधारिये मेरा भारत महान हरे कृष्न सरे राम यह नातक देखते हुए थोड़ी देर के लिए तुम्हें कनफूज हो गया था कि कहींए लड़की हमें तो नहीं और नहीं कहे दिये कि हम कातिल है मैं यह कह रहा था कि हम दोनोंने किसी का कतल नहीं किया हम खुनी नहीं हैं, हम तो नेता हैं इस देश के तुम खुनी हो मह? हाँ पिता ये है तुम दोनों ने मेरे पती का खुन किया पिता ये ही है वो दोनो जिननों ने मुझे विद्बा अब तुछे यदिम बनाया अरि ये क्या हो रहा है जार्फे! जार! जार्फे! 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 जो वर्दी तुमने अपने भाई से चीन कर पहनी थी ताकि तुम अपने बाप के गातिल तक पहुंच सको उन्हें मिटा सको आज वही वर्दी मैं तुम्हें दे रहा हूँ एक बार फिर राम से किशन बन जाओ पहन लो वर्दी अगर वर्दी देनी है तुमजे वो वर्दी दीजी जिस पर खून केके कत्रे से मेरे भाई की मौत की कहनी लिखिए मेरा भारत महा मंत्रियों का भी होने लगा अपमान तु चुप कर कर बैठके यार जल्दी फाटक खोल जब तक हमारे साब का उकब नहीं होता हम भाड़क नहीं खोलेंगे अरे हम मंत्री हैं मंत्री खोल तो हम भी संत्री हैं संत्री किसी के बाप के नोकर नहीं तो हम भी संत्री हैं संत्री किसी के बाप के नोकर नहीं ह Luther कि अर वर्दी कि बात है तो फिर दोना ही झाय क कुछ तोप। किस एक हुए इसका कि पूर नवम बैख कर से है हमारे कृति जबाए सब्सक्राइब कर रहा है छोड़ी चब से जुँ कर रहा है जोड़ी अगर मुझे पहले से पता हो तहां कि तु इतना डरपो को है तो मा तुझे अपनी पार्टे में कभी शामिल ने करता है तूम नहीं लेकर så क्या होता है मैं मर जाता है हिंदुस्तान में पार्टियों की क्या कमी है क्या अरे राम बदरी जी अब सारी राज शराभी पीते रहोगे आईए मैं आपको घर छोड़ देता हूँ मैं आजी भीट हरे में और मुझे मार डालेगा आईजी हूँ कोई मामोली इंस्पेक्टर नहीं लेकिन उसने माड़ी दिया तो तुम क्या कर लोगे उससे पहले मैं उसे गोली मार दूंगा गोली अच्या जालो तो फिर चलते हैं गुद नाइट लेट लेजे ठीई अरे रहा माँ अरे रहा माँ अरे यह क्या बत्तमीजी है इस तरह हमारी गारी रोकने का बतलब क्या है I'm sorry sir मुझे अभी अभी खबर मिली है कि आपकी गारी में बद्री प्रसाद जाली नोट छुबा कर ले जा रहा है जाली नोट और मेरी कार में जी sir यह जुट बोल रहा है जरूर इसमें इसके कोई चाल है You shut up अगर यह बात जुट निगली तो तो मैं अभी इसी वक्त यह वर्दी उतार दूंगा ठीक है तुम गाड़ी की तलाशी ले सकते हो आप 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 अ अ आ अ कर आ यह यह नोट महीने नहीं रखे मैं इसके बारे में कुछ नहीं जानता ये सब इस हरामजादे की चाल है मुझे फसाने के लिए ये लड़ी पास्टर तेरी इतनी हमत तुने मुझे मारा बदरी प्रसाद को मारा अरे अभी तो थपड़ मारा है जादा बकौास की तो जान से मार डलूगा बदरी प्रसाद पर उठने वाला हाथ बदरी प्रसाद थड़ से अलग कर देता है ये घलत कर रहे हो तुम बदरी प्रसाद तुम्हे सही के अवलाद तुने क्या सूचा है जाली नोट इसके गाड़ी में रखकर फसा देगा मुझे देखो बदरी अभी तो तुम्हें दो चास साल की सजा होगी लेकिन कतल के अज़ा में जिन्दे की भर चक्की पीसने पड़ेगी अरे तू क्या चक्की पिसाएगा मुझे परसो पहले तेरे बाप को निगल गया था क्या कर सका तू और तेरा कानून मैं तुम दोनों को भी उड़ा दूँगा यादो गोली पर चला लग आई जी खन्ना जी तो चाहता है के तुम्हें गोली मार दे तो मार दीजिये न आपीने तो कहा था सूट सूट डॉन टाक इसलिए के लोग कहेंगे के आब लॉइन चुहों का शिकार करने लगा है आपके बात में भी पॉइंट है लेकिन वो जैकेशन को कैसे रोका जाए अगर आप मेरी बात माने तो चुप बिल्कुल बीच में मत बोलना तेरे आइडिया पर चलके मेरा बद्री परलोग सिधार गया अब तो मेरा भी प्रोग्रम कराने वाला है क्या बॉस अपने दामाद को रोकिये मुझे तो लगता है बिना का गित मला की अगली पाइदन पर मेरा ही गित बजाने वाला है वो मेरा दामाद नहीं है वो अपका दामाद नहीं है? नो तो फिर कौन है? वो जो भी है लेकिन डीडी से ज्यादा नहीं कल हमारा जनम दिन है सारे हिंदुस्तान के बैंक मैनिजर्स को बुलाया है उस इंस्पेक्टर को भी बुलाया जाए जान जान इस बार शत्रण की बाजी तुम भी चाओगे और ये आखरी बाजी हम खुद उसके साथ खेलेंगे आँ भई याँ बर्थडे जनम दिन अरे मेरा जनम दिन नहीं मेरा जनम दिन कभी मेरे बाप ने नहीं मनाया है मैं क्या मनाऊंगा? और सब कुल टाइम पर पहुंच जना जहीं है? ये एक काम करो तुम भाग कर हिंदुस्तान आजाओ हम आजी आता है लगता है इसकी मौद भी इसे खीच कर याल आ रही है तेरे मौद तेरे पीछे ख़़ी है क्या बोलती ही कमीनी? वो भी मर्द की आवाज में मेरा नमबर लग गए? ठीक है बद्री, मैं आ रहा हूँ जैकेशन भाई, बीना का गेत माला में मेरा ही गेत बजेगा क्या? पचीस साल पहले तुने मेरे बाप का खुन पानी में बाहर था लेकिन मैं तेरा गंदा खुन इस पानी में बाहर कर इसे गंदा नहीं करूँगा तेरी जिसम में से सुखा दूँगा ऐसे दादी, नाष्टा दो दादी, नाष्टा दो लाती, बाबा नाष्टा दो किशन बेटे, चलो नाष्टा लग गया आया माँ किखन किखन वह! किखन पापासाब कहा है? बोध्य कहा है सापा? यह, यह, यह राम? राम? कहा है राम? किशन कहा है? तिर सामे तो हमा तू किशन नहीं मैं, राम है मैं राम नहीं, किशन हूँ तेरी आखे दोगा खारी है वाँ मेरी आखे छोड़ा अपनी आखे देख मेरी आखे? राम रुक्चा, राम रुक्चा राम राम बता राम, किशन कहा है? मैं नहीं जानता माम अगर तू नहीं जानता, तु तुछे राम से किशन बनने की क्या ज़रूद थी? जवाब दे बता मैं नहीं जानता माम बता। बोलो ना चाचा, हमारे पकर का है यह पापा भी मुमी के पट चले गए बोलो ना चाचा बोलो ना, चाचा, बोलो ना, चाचा, बोलो ना, चाचा, बोलो ना, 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 बोल ख़ो डरवाजा कोल! कोल बरवाजा! कि एिशन कहा है! पाँ ठाँ घाँ जाँ एाँ जाँ! कुक कि घरे कि शतूप सुएू कुक कि या। कि जाय कि भाईए भाईए लिए। कि लिए रहद आरकी श इसने की हमे रादी खजए। नाय! नाय! किशिन को घर से बिरा नहीं करेगा। तरूंगा मा, उस दिन जिस दिन मुझे पता चलेगा किशिन को हमसे किस ने चीना है। किशिन का गातल कौन है और उस बटन का मालक कौन है। माव, जिन्दगी में आज पहली बार मैंने जोटी कसम खईये। वह भी इसलिए कि मैं सच्चाए को सामने ला सको। जिस आदमी के मुझे तलाश थी, वह आदमी मुझे मिल गया। जाली नोटकागा पार करने वाला कोई और नहीं। बलके सेट तीन दयाल है। वह आदमी जो अपना गुराँ चुपाने के लिए अपनी नमासों के सिंदगी से कहल सकता है। वह कुछ भी कर सकता है। अब तो मेरा शक यकिन में बदल गया है कि मेरी बीवी और मेरी पिता का अत्यारा हो ही है। माच के राद उसके सिंदे की आखरी राद होगी। कर दो कि आखरी राद हो यह आखरी आखरी बार दरी से कुछ है। हालो मिस्टर लूई वेल्कु तो Welcome to India! Welcome to India! What welcome! तुम्हें कारागम से बीठा है उधर हमारा कवर्मेट ने तुम्हारा करंसी पाल लिया Don't worry my dear करंसी तो फिर भी छप जाएगी और डीडी कभी कोई ऐसा धंदा नहीं करता के जिसमें नुक्सान हो अरे आज हमारा जनम दिन है और किसी का मरन दिन Let us celebrate it! Come on! Here it is! Cheers Louis! थाएद हु करता मुद्ष celौ Hopkins सब्सक्रा के तास गयं हुक्त मुद्सक्वत ताके खिर मुद्स मौत का परिश्टा हिसाब लेने आया सारे सवालों का जवाब लेने आया मौत का परिश्टा हिसाब लेने आया सारे सवालों का जवाब लेने आया मौत का परिष्टा हिसाब लेने आया है सारे सवालों का जवाब लेने आया है मौत का जवाब लेने आया है है पास मेरे जिनकी निशानियां लिखी है जिसमें सारी कहानियां मैं वो गुना हो की मैं वो गुना हो की मैं वो गुना हो की किताब लेने आया है सारे सवालों का जवाब लेने आया है मौत का परिष्टा हिसाब लेने आया है सारे सवालों का जवाब लेने आया है सारे स्वालों किस Bye सवालों के रुफ मैं यारे मैं हुआओ मैं हो है भnd मैं ले ढ़िक मैं ले वोluded लोगक मैं लेड़ impeachment अजमा के माला निशान नहीं छोड़े अजमा के माला निशान नहीं छोड़े इसके चमन से गुलाब तुने तोड़े वापस वो सारे वापस वो सारे वापस वो सारे गुलाब लेने आया सारे सवालों का जवाब लेने आया मात का परिष्टा हिसाब लेने आया है सारे सवालों का जवाब लेने आया है जब लेने आया है है लंबा सबर है होंगी दुश्वारियों चलने की दार्थ कर लो तैयारिया साथ आप को मैं साथ आप को मैं साथ आप को मैं जनाब लेने आया हूँ सारे सवालों का जवाब लेने आया हूँ मात का परिष्टा हिसाब लेने आया हूँ सारे सवालों का जवाब लेने आया हूँ तुम मौत का परिष्टा हिसाब लेने आया हूं जाढ लागे हूं लागे हूं औो कर दे लागे हूं आपने आप इसा का जान बचाने का है तो हमको यह से जाने दो नहीं तो हम इसके है को डेट कर देगा अपने अपने आपनी को बोलो डॉप दगन डॉप दगन इस्टेक्टर आई सेट डॉप दगन तुमने सुना नहीं मैंने का पिस्तौल भेग दो प्लाडी फूल अगर गोली मुझे लग ज़ी तो तो इस धरती पे बोश कम हो जाता यू बास्टर्ड चुप दे तलाल जिस तरह शत्रण्ज का अच्छा खिलाडी बाश्चा को बचाने के लिए प्यादों के खुर्बानी देता है इसी तरह हमने अपने आपको बचाने के लिए इन प्यादों को बरवा दिया लेकिन तुम अपने आपको नहीं बचा पाओगे डीडी को मारने के लिए तुमें एक छोटा सा तमन्चा लाए हो जिसके कार्दू भी खत्म हो गए अरे बरखुरदार है इन खिलोनों से तो हम उस वक्त कहला करते थे जब इन बच्चों की उमर के थे शाच्छा चाच्छा ओ आई सी ठांक यूं मैं गरैंट्चिदर्न ठांक यू जिस उल्जनने हमें इतने दिनों से परिशान कर रखा था उसे तुमने दो मिनाट में सालव कर दिया तो गगया तुम किषन नहीं, राम हो मैं किषन हूँ या राम तोणही सूरत में तेरी मौत हूँ मौत के कदमों में आवाज नहीं होती बरकुरदार अगर यकीन नहीं आता है तो नमूना देख लो जाटा अलाव जादाद लेंगवेज प्लीज लेंगवेज यूटल दी तॉट जान बने का डान जान राम किशन वर्मा के आखरी चराख के बुजने का वक्त आ गया है तुम इसकी मौत से खेलो और हम इनकी जिन्दगी से खेलते हैं याँ जाटा अरे हुई सामबा तेरी तो याँ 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 बस करो जॉन, बस करो इस दिये का तेल तो अब खत्म होने लगा है तुम्हें अपने सवालों का जवाब चाहिए था नहीं हाँ, तुम्हारे भाई किशन को मैंने ही अपने रास्ते से हटाया था तु नाना नहीं कुट्टा है मामूली कुट्टा नहीं मुनी, बुल्डाग क्यूंके तुम्हारी मा की जान भी मैंने ही ली थी चाचा, भला ही अमर जाए, मावर इस कुट्टे को नहीं छोड़ना अगर जरा सा चाख और खीच लिया न तो चाचा से पहले तुम उपर पहुँच जाओगे यहां तुम्हारे दादा राम किशन वर्मा को हमने पहुचाया जूप जान, इस मत के फरिश्टे को उसके पिता के पहुचा दो रहाँ बाल लटए 서비ह कि अगलत लुट अगल से उता overe हात лишь कि अगल realizing पहाँ प्ब लुट दोल शड़ लुट आसे कि टारऊ लुट हाँ हाँ उसाय! एह! औचा हुआ औचा हुआ प्रेंक मेनेजर स्काइब ए चलो उठ उठ चलो उदार को तेरी तो चल ए देखता क्या है थड़ा पर चल चल जशन में आय थे साले गिरिफ्थार कर लो इन सबको दादी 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 वेल दन जैराम वेल दन थाक्यों क्यों बैक मारची है परंट मारची है देखो ये लड़की का रंट मारची है बैक मारची है परंट मारची है देखो ये लड़की का रंट मारची है कर दो झाल झाल